हेलो दोस्तों, आज हम Gizmo को और भी थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे और देखेंगे कि Gizmo से और क्या हम ऐसा आ, ले सकते हैं जिससे हमें जब हम मॉडलिंग कर रहे होंगे तो बहुत आसानी से हम चीज़ों को बना पाएँ। आपको डॉक्यूमेंट में जाना है, एक नया डॉक्यूमेंट क्लिक करना है, हमें सेव नहीं करना है तो नो पे कर दिया। ये जो टूल्स आ रहा है यहाँ से टूल पे क्लिक करना है, कुछ भी एक यहाँ से टूल हम क्लिक कर सकते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हमने यहाँ से एक स्फीयर लिया हुआ है और स्फीयर को ड्रॉ कर लेते हैं नॉर्मल क्लिक करके। यहाँ से एडिट में जाते हैं और यहाँ से view make poly mesh three D पर क्लिक कर लेते हैं। तो अभी देखना क्या है आपको, देखिए आप यहाँ से किसी भी टूल पर क्लिक किए, मूव, स्केल या रोटेशन टूल पे, तो आपको एक Gizmo मिल जाएगा। तो आप किसी भी टूल पर क्लिक करेंगे तो ये Gizmo है, तीनों कंबाइंड है। यहाँ पर देखिए मूव टूल, स्केल और रोटेशन तीनों इसी में अवेलेबल है। इस सर्कल से रोटेशन होगा, जो एरो आ रहे हैं यहाँ से मूव होगा और जो क्यूब आ रहे हैं यहाँ से आपको इसको रिसाइज करना होगा। फिलहाल में यहाँ पर हमें आगे देखना है क्या करना है। हम आज इस आइकन को एक्सप्लोर कर रहे हैं। ये कस्टमाइजेशन का जो आइकन है, इस पर जब जाओगे तो नीचे देखो कस्टमाइज लिख के आ रहा है। इससे पहले के जो हमने लेसन किए हैं उनमें ये हमने सारे आइकन को कवर कर लिया वन बाय वन। तो आज इसकी बारी है, इसको कस्टमाइज आइकन बोलते हैं। ये एक व्हील सा बना हुआ है, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे यहाँ पर कुछ नए शेप्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ध्यान रखना, आप जब टूल में जाते हो यहाँ पर, तो यहाँ पर क्लिक करते हो, यहाँ पर भी आपको कुछ शेप्स दिखाई देते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर आपको भी कुछ वही शेप दिखाई देंगे, ठीक है, पर उनमें और इनमें थोड़ा सा फ़र्क है। देखते हैं क्या फ़र्क है। तो हम चलते हैं, आज इनको कवर करेंगे, उसके नेक्स्ट वीडियो में हम ये deformers जो हैं उनको कवर करेंगे। फिलहाल यहाँ से कोन थ्री डी पर जब आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे आपका जो स्फीयर था वो कन्वर्ट हो गया कोन थ्री डी में। जैसे ही वो कन्वर्ट होगा आपको यहाँ पर दिखाई देंगे कुछ रेड एंड ग्रीन कलर के कुछ यहाँ पर नोड दिखाई दे रहे हैं। तो आप देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, इस नोड को अगर हम थोड़ा सा ड्रैग करते हैं आगे पीछे तो देखिए ये डिवीजन्स को बढ़ा रहा है, इंक्रीज एंड डिक्रीज कर रहा है। और नीचे आप नंबर ऑफ डिवीजन्स कितने इंक्रीज हो रहे हैं, 24, 12, तो वो आप देख सकते हो। ये देखिए जब आप इसको आपने छोड़ दिया तो यहाँ पर वो जो लाइंस थी, जो एज थी, वो नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो अब कैसे देखना है, तो आपको अपने कीबोर्ड से शिफ्ट और एफ, एफ फॉर फिश, शिफ्ट के साथ एफ बटन को प्रेस कर देना है, तो परमानेंटली आप यहाँ पर देख पाओगे। यहाँ पर रेड वाला ऑप्शन आ रहा है, ये क्या कर रहा है, तो यहाँ पर रेड वाला ऑप्शन देखिए, ये एक्सिस को, ये यहाँ पर देखिए साइड एक्सिस जो है इनको कम ज़्यादा कर रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा हो गए हंड्रेड, और कम करना चाहते हैं तो और कम कर सकते हैं, तीन से कम नहीं होगा, मिनिमम ये एरिया है तीन थ्री। तो ये पिरामिड शेप का कुछ बना दिया, थोड़े से बढ़ा देते हैं तो ये सर्कल, ये क्वाड में बना दिया, ये स्क्वायर फॉर्म में, ये पिरामिड शेप का कुछ बना दिया। तो ये ऑप्शन यहाँ से आपको मिल गए। ऐसे ऑप्शन यहाँ से आप अगर टूल लेते हैं तो वहाँ से कोई ऑप्शन इस टाइप का आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है बनाने में। आपको कभी भी एनी टाइम लगता है, यहाँ से बेनिफिट ये है, आपको एनी टाइम लगता है कि आपको शेप चेंज करना है तो वापस से यहाँ पर जाएंगे, और यहाँ पर देखिए आपको सिलेंडर मिल रहा है, आप सिलेंडर पर क्लिक करेंगे तो वही ऑब्जेक्ट आपका सिलेंडर में कन्वर्ट हो गया है। तो यहाँ पर देखिए कुछ नोड एक्स्ट्रा आ गए, जैसे ये ग्रीन नोड है, ये हाइट के डिवीज़न बढ़ाने के लिए है, ये ये सर्कुलर डिवीज़न कम करने के लिए इसे गोल गोल डिवीज़न कम या ज़्यादा कर रहे हैं। यहाँ पर वाइट वाला ऑप्शन आ रहा है, ये देखिए ये क्या कर रहा है, ये अंदर से एक नया रेडियस क्रिएट कर रहा है। लाइक पाइप आपको बनाना है तो आप यहाँ से पाइप भी बना सकते हैं। तो ये अंदर का जो रेडियस है उसको कंट्रोल कर रहा है कि अंदर का रेडियस कितना होना चाहिए, इस टाइप से। तो आपने देखा कि किस तरह से यहाँ पर नोट्स के लिए ऑप्शन हमें मिल रहे हैं। ठीक आगे बढ़ सकते हैं, यहाँ पर हमको यहाँ पर एक क्यूब का भी ऑप्शन मिल रहा है। तो ये क्यूब में डिवीजन्स आ रहे हैं, तो वो डिवीजन्स यहाँ से आ रहे हैं, आपको डिवीजन नहीं चाहिए तो आप ये कम कर सकते हो। देखिए यहाँ पर एक एक्स्ट्रा डिवीज़न आपको मिल गया है ब्लू कलर का, तो ये ब्लू कलर यानी डेप्थ डिवीज़न भी कम कर सकते हैं। आपको डेप्थ डिवीज़न बढ़ानी है, आपको इधर से भी डिवीज़न बढ़ानी है या फिर आपको नीचे से डिवीज़न बढ़ानी है, तो फिर आप यहाँ से इनके थ्रू डिवीज़न को बढ़ा सकते हैं। तो ये जो नोड होते हैं ये डायनेमिक टाइप के होते हैं, ज़रूरत की नीड के अकॉर्डिंग ये आते हैं। ज़रूरी नहीं कि ये तीन नोड ब्लू, रेड और ग्रीन दिखाई दें। जैसे नोड, जैसे यहाँ पर आप देखिए कोन में आपको देखिए वो ब्लू वाला नोड नहीं दिखाई दे रहा है यहाँ पर, है ना। तो ये पर रिक्वायरमेंट के हिसाब से वहाँ पर आपको विजिबल होंगे। यहाँ पर एक पॉली सिलेंडर करके और आ रहा है, देखिए यहाँ पर एक सिलेंडर थ्री डी था, एक पॉली सिलेंडर की तरह से आ रहा है। अब देखिए पॉली सिलेंडर में क्या, यहाँ पर यहाँ पर कोई भी वर्टेक्स ऐसी नहीं जहाँ से सारे आके जुड़ रहे हो। आप इसको अगर देखेंगे पहला वाला सिलेंडर जो था वो कुछ इस टाइप से था, कुछ इस टाइप से, जहाँ पर ये आके सारे जो एजेस हैं एक सिंगल वर्टेक्स से जुड़ रहे हैं। तो इसमें और पॉली सिलेंडर में बस यही फ़र्क है, यहाँ पर एक सिंगल से सारे नहीं जुड़ रहे होंगे। इस साइड भी आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो ये नोड आ रहे हैं ये सेम वही हैं, डिवीजन्स कम ज़्यादा करने के लिए, साइड डिवीज़न, सर्कुलर डिवीज़न को मेंटेन करने के लिए ये ऑप्शन आ रहा है, और ये हाइट के डिवीज़न कम ज़्यादा करने के लिए ये ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आप नेक्स्ट देखोगे यहाँ पॉली प्लेन भी आ रहा है, एक सिंगल प्लेन बन के आ रहा है, यहाँ पर भी डिवीजन्स कम ज़्यादा कर सकते हो ये, तो ये आपके हाथ में है। फिर से चलते हैं, यहाँ पर एक पॉली स्फीयर आ रहा है, तो पॉली स्फीयर एंड यहाँ पर एक स्फीयर और था पहले, आ, ये पॉली स्फीयर था, तो ये पॉली स्फीयर में और ये स्फीयर थ्री डी में दोनों में यही डिफरेंस है। इसमें देखिए ये कहीं पर भी सिंगल वर्टेक्स पे एजेस नहीं जुड़ रही हैं। आपको अभी हम और आगे दिखाएंगे, यहाँ से डिवीजन्स कम ज़्यादा कर सकते हैं जो भी आपको करना है। अब यहाँ से अगर आप इस सिलेंडर के अलावा ये वाला सिलेंडर लेते हैं, स्फीयर सिलेंडर, तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पर एक ही वर्टेक्स पे ये इस टाइप से पोलराइजेशन हो रही, सारी एजेस आके जुड़ रही हैं। अब यहाँ पर देखिए इस वाले में कुछ एक्स्ट्रा नोड दिए हुए, जैसे ये, ये तो डिवीज़न कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं, वेरी गुड। यहाँ से रेड वाले डिवीजन्स को कम ज़्यादा किया जा सकता है, आप हो सकता है इससे कुछ और बनाएं, है ना। पर ये ग्रीन वाले नोड आ रहे हैं, इससे क्या होगा, ये देखिए स्लाइस नोड है, आपको कितना चाहिए, देखिए इतना, हमको पूरा स्फीयर नहीं चाहिए, हमको इतना हिस्सा चाहिए स्फीयर का, तो यहाँ से स्लाइड नोड भी दिया हुआ है, यहाँ पर इतना हिस्सा चाहिए आपको, देखिए तो ये इधर वाला यहाँ से भी आप कट कर सकते हो, स्लाइड नोड यहाँ से भी आ रहा है। तो ये कुछ एडवांस फीचर यहाँ पर दिए हुए हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर स्फीयर भी हमने देख लिया, एक रिंग का ऑप्शन और मिल रहा है। सेम देखिए रिंग पे कितने सारे नोड आ गए, दो रेड कलर के आ रहे हैं, दो ग्रीन कलर के, दो वाइट कलर के। बारी बारी से देखते हैं, पहले अंदर वाले देखते हैं। तो ये अंदर वाले डिवीजन को, ये साइड डिवीजन है, साइड डिवीजन्स को कम या ज़्यादा करने के लिए ये आपको पॉइंटर को क्लिक करके रखना है, माउस के पॉइंटर को। ये देखिए ये इस तरह से डिवीजन बढ़ा रहे हैं, ये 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 ऊपर वाला रेड का ऑप्शन आ रहा है, ये देखिए ये इसका आर्क मेंटेन, ये पूरा आपको चाहिए तो 360 डिग्री, ये यहाँ से रेडियस, सॉरी रेडियस कह रहे हैं, इसको कितना आपको एंगल पे चाहिए होगा, पूरा चाहिए पूरा ले लो। ये देखिए इधर का ग्रीन वाला है ट्विस्टिंग करा रहा है, ये देखिए ट्विस्ट हो रहा है इस टाइप से। ये वाइट वाला क्या कर रहा है ऑप्शन यहाँ पर, ये रेडियस, ये देखिए रेडियस कंट्रोल कर रहा है, है ना। ये ऊपर वाला क्या कर रहा है ओवरऑल रेडियस, ये देखिए ये, ये इस टाइप से कर रहा है। यहाँ पर देखिए ये हिस्सा मोटा है, ये पतला हिस्सा है, तो आप इसको यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। ये थोड़ा सा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये तो ऊपर वाला यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं इस जगह से, और ये रेडियस से एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए कुछ एडवांस ऑप्शन हैं जो कि यहाँ से हमें नहीं मिल रहे थे इसकी प्रॉपर्टी से। अब यहाँ पर क्लिक कर दिया, अब ये हमने सारे देख लिए। अब किसी को भी आपको काम करना है, अब बाई चांस आपको लगता है कि जिस पे हम काम कर रहे थे फिनिश हो गया, ये मॉडल हमको चाहिए, है ना, तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे, देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा आपके पास में Gizmo थ्री डी का। अब वापस से आ जाइए तो देखिए आप Gizmo में वापस से आ गए। अब इसको आप रोटेट कर सकते हैं अच्छे से, जहाँ पर भी आपको रोटेट करना है आप रोटेट करा सकते हैं। तो ये वाले ऑप्शन, तो यहाँ पर अगर आपको फिर से रिंग थ्री डी के अंदर जाना है, उसकी प्रॉपर्टी में काम करना है, तो आप फिर से यहाँ जाके काम कर सकते हो। और एनी टाइम आप इसको किसी भी ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हो, आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है यहाँ पर। और फिर से आप आ सकते हो Gizmo थ्री डी में, और फिर से आपको नेक्स्ट करना है तो आप वापस से ड्रॉ में आ जाइए और जो भी आपको करना है आप वहाँ से कर सकते हो। तो इस तरह से आपने देखा कि यहाँ पर जो Gizmo थ्री डी का थ्री डी के कुछ सेटिंग थी, जैसे कस्टमाइजेशन सेटिंग में यहाँ से कुछ ऑप्शन हम लोग ले सकते हैं, वो हमने देखे बारी बारी से, और जो नोड आ रहे थे उनका भी मतलब हमने समझा। तो आप इसकी प्रैक्टिस करना, ये जब आप आगे मॉडलिंग या स्कल्पटिंग करेंगे तो बहुत इसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है, और देखने में ये बड़ा थोड़ा सा टिपिकल सा लगता है, लेकिन जब एक बार ही आपको समझ में आ गया तो बहुत मज़ा भी आता है काम करने में। चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना, हम अगले वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए tata, thank you, bye bye.